Jai Jagannath friends, आज का टॉपिक है उपवास के समय हम क्या नहीं खाना चाहिए। जब हमारे घर कोई दोस्त या जाने पहचाने आते हैं तो हम आ, क्या देकर उन्हें स्वागत करते हैं, ज़रा याद करिए तो। हाँ जी, चाय। नहीं, हम चाय देकर स्वागत करते हैं, है कि नहीं? और क्या देते हैं? cold drinks. अब cold drinks भी छोटा बोतल में आ गया है। जब बीस साल के पहले, बीस तीस साल के पहले हम जब घर में हमारे कोई आते थे मेहमान, तो हम क्या देकर स्वागत करते थे, याद कीजिए। जब तक हमारा याद है कि हम दूध देकर या नींबू पानी देकर, और गर्मी का मौसम है तो दही देकर स्वागत करते थे। लेकिन आज ज़माना बदल गया है। चाहे खुद चाय पीते हो या नहीं पीते हो, लेकिन दूसरों को चाय ज़रूर पिलाते हैं, है कि नहीं? <laughs> ठीक है, तो आज हम चाय के बारे में कुछ आलोचना करेंगे। <clears throat> जो चाय जब हम पानी में, गर्म पानी में पकाते हैं तो वो फूटने के बाद कैसा कलर होता है, याद कीजिए, कैसा कलर होता है? रेड कलर होता है, नहीं, लाल कलर हो जाता है। तो पता है लाल कलर कैसे होता है, क्यों होता है? क्या हम जो चाय यूज करते हैं दुकान से लाए लाकर, जो हम खरीद कर यूज करते हैं, ये ओरिजिनल चाय है? ये ओरिजिनल और डुप्लीकेट क्या है? तो बताता हूँ कि चाय पत्ता से बनता है। पत्ते को डस्ट कर, जो पत्ता का डस्ट होता है, पत्ता को छोटा छोटा पीस में पीस दिया जाता है, वो ओरिजिनल चाय है। और वो चाय विदेश कंपनियों को सप्लाई हो जाता है या बड़े बड़े कंपनियों को सप्लाई हो जाता है। और जो बचा कुचा रह जाता है, वो हम जैसे लोग यूज करते हैं, ठीक है। जो बचा कुचा रह जाता है वो जब पानी में पकाते हैं तो ज़्यादा लाल नहीं होता, फीका फीका दिखता है, तो अच्छा नहीं दिखता। आज तो दिखने का ज़माना हो गया है, जो अच्छा दिखता है वो बिकता है। तो अच्छा दिखने दिखने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? उसमें ब्लड मिलाया जाता है, रक्त। किसका? आदमी का नहीं, जानवरों का। कहाँ से लाता है? मांस खाना से लाया जाता है। कैसे? खरीद कर। तो रक्त खरीद कर उसमें मिलाया जाता है और सुखाया जाता है। तो दोस्तों, अगर आप उपवास कर रहे हैं और चाय पीने का आपका आदत है तो जानिए आप क्या पी रहे हैं, चाय या रक्त। तो आज से सावधान हो जाइए और सबको सावधान भी कर दीजिए कि हम अगर उपवास में चाय पीने लगे तो जिस मकसद में हम उपवास कर रहे हैं क्या वो सफल होगा? हमारा देश संस्कृति से भरा है। हम महीने भर में शायद पंद्रह बीस दिन ऐसे उपवास में चला जा रहा होगा। कोई सोमवार को उपवास करता है शिव जी का, और जो हनुमान जी का भक्त है वो मंगलवार में, और जिसकी ग्रह दशा चल रही है वो बुधवार भी, और गुरुवार तो महालक्ष्मी का वार है, शुक्रवार तो संतोषी माँ का, शनिवार चाहे शिव जी हो या चाहे हनुमान जी, और रविवार तो सूर्य नारायण का है। तो हर दिन में किस किसका ना किसका उपवास होता रहता है हमारे देश में। और एकादशी आया, चतुर्दशी आया, नहीं, ऐसे दिन में भी उपवास करते हैं। और कई पर्व भी हमारे देश में आ रहा है, हर महीने आता है। तो दोस्तों, अपने दोस्तों को ये बात ज़रूर पहुंचाना। और दूसरा पहलू है ये जो हम cold drinks में के बारे में आलोचना कर रहे हैं। चाय देते हैं या cold drinks देते हैं, तो cold drinks पता है cold drinks को हम आ, कैसे भी यूज़ करते हैं, कर सकते हैं। लैट्रिन क्लीनर के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। कभी अपने लैट्रिन में छिड़का छिड़का कर ये cold drinks का पानी आप साफ करिए तो देखिए होता है कि नहीं होता है। कई कई किसान तो आ, अपना खेत में भी इसको स्प्रे करते हैं। किसके लिए? अल्टरनेटिव के लिए, पेस्टिसाइड्स अल्टरनेटिव के लिए, जीवाणु को, कीटाणु को मारने के लिए। तो इसमें से हम पता लग सकते हैं, आप खुद भी टेस्ट कर सकते हैं किसी कीटाणु और पोक को आप अपने एक छोटे से जगह में रख दे और उसमें cold drinks, उसके ऊपर cold drinks डाल दे, देखिए क्या होता है, मर जाता है कि नहीं मर जाता है। तो इतना।